तो आज हमारे indian bike driving 3D में हम लोग बनने वाले हैं एक पुलिस ऑफिसर। और पुलिस वाले बनने के बाद हमारे पास बहुत ज़्यादा मिशन आने वाले हैं, जैसे कि चोरों को पकड़ना, चोरों को गाड़ी से पकड़ना, और इस शहर के सबसे बड़े क्रिमिनल को भी हम लोग आज ही पकड़ने वाले हैं। तो यार वीडियो में आखिर तक बने रहो, बहुत मज़ा आने वाला है। तो यार अभी अभी मुझे बॉस का कॉल आया था और बॉस कह रहा है कि जो हमारा ऑफिस का लिफ्ट है वो ख़राब हो चुका है और मुझे फटाफट से आना पड़ेगा, वरना आज का काम रुक जाएगा। और जैसा कि आप सभी को पता होगा जो हमारा ऑफिस है वो सिटी के बिल्कुल बीच है और शायद से आप सामने देख ही रहे हो कि हमारे ऑफिस आ ही चुका है। जो आप साथ में तीनों लिफ्ट देख रहे हो उसमें जो पहला लिफ्ट है गाइस वो ख़राब हो चुका है और वही हमें बनाना पड़ेगा आज जाके। तो फटाफट चलते हैं और देखते हैं क्या गड़बड़ी आई है, क्योंकि जो भी हमारे ऑफिस से काम है वो सारा रुक चुका है एक लिफ्ट ख़राब होने की वजह से। तो चलो फटाफट देखते हैं कि क्या खराबी है इस लिफ्ट के अंदर। तो यार फिलहाल मैंने लिफ्ट को बाहर से चेक कर लिया है और बाहर से कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। अब चलते हैं अंदर से, बट वेट, ये पुलिस इसके पीछे क्यों भाग रहा है? ये चोर तो नहीं? ओके मैंने गिरा दिया इसे। और गाइस तो फिलहाल अभी मुझे पता चला है कि जो ये पुलिस वाला है इसकी नई ज्वाइनिंग है हमारे शहर के अंदर, और जो ये चोर है इसने आज इसका बटुआ मार लिया था पहले दिन ही, और हमने इसको पकड़ लिया है और इसने हमें बहुत धन्यवाद दिया है। और अब ये कह रहा है कि इसको पता नहीं है पुलिस स्टेशन कहाँ पे है, तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इसको मैं ही ले चलूँ पुलिस स्टेशन के पास में। सो चलो रजत भाई आपको मैं लेके चलता हूँ पुलिस स्टेशन के काफ़ी पास में। जो बिल्डिंग आप राइट में देख रहे हो पुलिस स्टेशन की तरह दिखता है, लेकिन वो पुलिस स्टेशन नहीं है। जो कि आप लेफ्ट में देख रहे हो बिल्डिंग वो बहुत पुरानी बिल्डिंग है और वही मेन पुलिस स्टेशन है। तो जो आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है वो इसी पुलिस स्टेशन के अंदर होने वाली है। तो फटाफट से अंदर चलो, मैं आपको सर से मिलवाता हूँ। और स्पेशली आपके लिए हमने जिम की फैसिलिटी करवा रखी है हमारे पुलिस स्टेशन के अंदर। तो फटाफट से आप जिम मारो, मैं दो मिनट में आता हूँ।
ये ले।
ऑल राइट गाइस, तो फिलहाल मैंने उस बंदे को ठिकाने लगा दिया है पुलिस ऑफिसर को, और फटाफट चलते पुलिस स्टेशन में और अपनी ज्वाइनिंग लेते हैं। और हाँ मुझे पता है आप सोच रहे हो कि मैंने ऐसा क्यों किया, तो मैं आपको बता दूं कि जो वो बंदा था वो नया नया था इस शहर के अंदर, उससे कोई भी नहीं पहचानता। तो मैंने सोचा कि यार रजत की जगह मैं चले जाऊँ इस पुलिस स्टेशन के अंदर और मैं ज्वाइनिंग कर लूँ इस पुलिस ऑफिसर बन के। और यार अगर ऐसा हो गया तो यार तुम्हारा भाई पुलिस ऑफिसर बन जाएगा, बस किसी को शक ना हो। अब चलते हैं फटाफट से अंदर। हेलो सर, हेलो, तो मैं हूँ रजत, आपने मुझे बुलाया ज्वाइनिंग के लिए। अच्छा ओके ओके ठीक है ठीक है सर, ठीक है ओके। तो यार ये सर अभी मुझे कह रहे हैं कि हमें कल आना पड़ेगा क्योंकि आज हमारी छुट्टी है। कल हमें एक टेस्ट देना पड़ेगा जो कि टेस्ट है हमारा एक रैम चैलेंज, वो फिजिकल टेस्ट होने वाला है हमारा। अगर हमने ना उसको कंप्लीट कर लिया तो हम पुलिस ऑफिसर बन जाएंगे। और गाइस इनको कोई भी शक नहीं हुआ मेरे पे। तो यार अब कल का वेट करते हैं, जैसी कल होगी मुझे रैम कंप्लीट करना है और तुम्हारा भाई एक पुलिस ऑफिसर बन जाएगा फिर। ऑल राइट गाइस, तो अगली सुबह हो चुकी है और मेरे सामने मेरा टेस्ट भी चालू हो चुका है। और इन लोगों ने मुझे कहा है कि जो ये टेस्ट है वो बहुत हार्ड टेस्ट है, बहुत कम लोग पार कर पाते हैं। और जो मुझे ये टेस्ट पास करना है ये फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए पार करना है। और इन लोगों ने मुझे इस टेस्ट को पार करने के लिए तीन लाइफ दी हुई है। मतलब गाइस अगर तीन बार से ज़्यादा हम गिर गए तो हम पुलिस ज्वाइनिंग नहीं कर सकते।
और मुझे तो डर लग रहा है काफ़ी, लेकिन ट्राई करते धीरे धीरे करके, और अगर हमारा ये काम हो गया तो भाई हम पुलिस ऑफिसर बन जाएंगे। तो फटाफट चलते हमें इधर से एक जंप लेनी पड़ेगी ऊपर, और ये एक अलमारी टाइप का है और ये ऑब्स्टेकल बना रखा है भाई इन लोगों ने हवा के अंदर। तो फटाफट से एक एक करके जंप लेते हैं और लगता है ये रैम्प काफ़ी बड़ा है। उन लोगों ने कहा ये रैम्प पूरे के पूरे एक किलोमीटर तक में फैला हुआ है और ये हवा के अंदर रैम्प है। और ये एक डिवाइडर टाइप आ गया भाई साहब, सबसे हार्ड तो ये लग रहा है मुझे। इस पर एक जंप करनी पड़ेगी लगता है हल्का सी मुझे। ओके हाँ गाइस जंप करनी पड़ेगी और भाई साहब बच गया मैं। अब फटाफट से आगे की तरफ चलते हैं और आगे हमें आगे से कहाँ जाना है, आगे से ओके आगे से हमें एक और जंप लेना पड़ेगा ऊपर बिल्डिंग पे जाने के लिए। और ये इन लोगों ने डिवाइडर डिवाइडर लगा रखा है हर जगह, और वापस एक डिवाइडर आ चुका है भाई। ओके इस पर तो मैं चढ़ गया आराम से। और जैसे हमें एक जंप मार, अबे शिट मैन मैं तो गिर गया पहली बार में ही। ओके गाइस तो फिलहाल हमारा लेवल वन होता है कंप्लीट, और उसी के साथ साथ मेरा लेवल वन के लिए एक लाइफ भी चला गया है। अब हमारे पास दो और लेवल बचे और दो और लाइफ बचे, और मुझे सामने एक रैंप दिख रहा है और एक हमें दिख रहा है जेट पैक। और पुलिस वालों ने मुझे कहा था अपने इंटरव्यू के दौरान कि भाई तुम हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करना। तो मैं सोच रहा हूँ शायद से इस रैंप के अंदर मेरा एक हेल्थ और जा सकता है लेवल टू के लिए, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी हार्ड चैलेंज है ये। भाई ये तो मुझसे एक बार में नहीं होने वाला। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों नहीं यार स्मार्ट वर्क करें, फटाफट से इसको लेके चलते हैं इस जेट पैक को, और जो हमारा थर्ड लेवल है उधर पहुँचते हैं। क्योंकि इन्होंने कहा है कि तुम जेट पैक खाली एक लेवल के लिए यूज़ कर सकते हो, हमें एक लाइफ लाइन की तरह दिया है इन लोगों ने। तो भाई फटाफट से इसको लेके चलते हैं। और भाई ये चैलेंज तो मैं कंप्लीट नहीं कर पाता अगर जेट पैक नहीं होता, मुझे पता है, क्योंकि यार सबसे ज़्यादा मैं गिरता हूँ ये जो छोटे छोटे ऑब्स्टिकल बना रखे ना उधर ही गिरता हूँ। और थर्ड लेवल हमारा काफ़ी पास में, खाली हमें इधर ही जाना है। दिखने में काफ़ी छोटा था ये लेवल टू, बट भाई बहुत हार्ड था। अगर हमारे पास जेट पैक नहीं होता तो शायद से हम इसे पार नहीं कर पाते एक लाइफ के अंदर। और अब हमारे पास दो लेवल कंप्लीट हो चुके हैं, हमारे पास दो लाइफ बची है, तो हमारे पास एक लाइफ लेवल के लिए एक लाइफ बची है। तो फटाफट चलते इस थर्ड लेवल पे। और थर्ड लेवल के लिए भाई साहब रोटेटिंग कंटेनर है जहाँ पे हमें भाग भाग के चलना है। अगर एक बार भी हम छूट गए तो हमारा टाइम चला जाएगा। और इसके अंदर टाइम भी चल रहा है, टाइम रन करते जा रहे हैं। हमारे पास दस मिनट का ही टाइम है टोटल, और दस मिनट में हमें रैम कंप्लीट करना पड़ेगा। और ये फटाफट चालू हो यार, ये रोटेटिंग बहुत स्लो स्लो हो रहा है। अरे आ जा, चलो चलो जंप करना पड़ेगा इधर से हमें। और ये एक और जंप लगा दिया, और एक और भाग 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 फ्रैंकलिन भाग, और एक और जंप मारना पड़ेगा वरना वापस चला जाएगा। ओके यार, तो एक साथ मैं दो जंप ही कर पा रहा हूँ, दो रैंप ही कंप्लीट कर पा रहा हूँ, दो कंटेनर पे ही जंप कर पा रहा हूँ मैं। थोड़ा सा स्पीड मुझे बढ़ानी पड़ेगी वरना यार मैं पहुँच नहीं पाऊँगा। और एक और बार हम ट्राई कर सकते हैं इधर। ओके जंप कर फ्रैंकलिन, एक और मुझे करना पड़ेगा जंप, जल्दी भाग भाग भाग, एक और आ रहा है उधर से। ओके ओके शायद से हमें एक और बार करना पड़ेगा इसको, तब हमारे जाके कंप्लीट होने वाला है ये रैम्प। और एक बार और फिर से ओके, तो हमारा हो गया, खाली एक कंटेनर बचा है रोटेटिंग कंटेनर, उस पर हमें जंप करना है, उसके लिए आने के लिए वेट करना पड़ेगा हमें। तो फटाफट से वो एक बार आ जाए फिर हम लोग चलते हैं जंप करने के लिए। और ओके जल्दी आ जल्दी आ, और इधर ही जंप करता हूँ मैं, बस हो गया गाइस। अब हम इधर से कहाँ जाना है, इधर से नीचे कोई जगह नहीं है क्या?
आ, नीचे जगह थी, अरे यार मैंने मिस कर दिया, नीचे जगह थी मैंने मिस कर दिया, बट इस बार मिस नहीं करूँगा, मैं जंप करता तुरंत ही। और जैसे हमें एक जंप मारना पड़ेगा एकदम बढ़िया सा जंप, और ये ओके अब मैं गिर गया। चलो कोई नहीं गाइस, हमारा लेवल टू कंप्लीट हो चुका है, मतलब टू कंप्लीट हो गया था, लेवल थ्री हमारा आधा कंप्लीट हो चुका है। अब फटाफट से आगे की तरफ चलते हैं और आगे का लेवल भी कंप्लीट करते हैं। और यहाँ तक पहुँचने के लिए गाइस हमारे पाँच मिनट पहले ही वेस्ट हो चुके हैं। अब हमारे पास लेवल थ्री का आधा रैंप बचा है और उसके लिए हमें पाँच मिनट मिलना, मतलब ये हार्ड होने वाला है लेवल। तो फटाफट चलते हैं हम, जल्दी से ऊपर चलो। और एक कंटेनर है, और एक कंटेनर से रोटेटिंग कंटेनर पे नहीं जाना। ओके सो हमें जो ये रैंप दिया है इस पे जाना है और एक एक करके चढ़ना है। तो फटाफट से रैंप इस पर चढ़ फ्रैंकलिन, और इधर से एक बार वापस से चढ़ना पड़ेगा। यार ये तो गोल घुमा रहे हैं मुझे, बट कोई नहीं यार, करना पड़ेगा हमें। शायद से हमारे टेस्ट ले रहे हैं कि मतलब हम पुलिस चोर को पकड़ पाएंगे या फिर नहीं पकड़ पाएंगे। तो चलो यार एक एक करके इनका टेस्ट कंप्लीट करते हैं। और ये बस गोल गोल घुमा रहे हैं मुझे और कुछ नहीं करा रहे। और ये रोटेटिंग कंटेनर किस लिए दिया मुझे समझ नहीं आ रहा। चलो यार मैं इधर से गोल गोल घूमता ही हूँ, देखता हूँ बाद में उसका क्या काम है। अभी तो इधर से बस गोल गोल घूम ही रहा हूँ मैं। और ये ओके, तो अब इधर से हमें रोटेटिंग कंटेनर काम आ चुका है। और ये इधर से फटाफट से मैं गया और हमें चढ़ना पड़ेगा इसके ऊपर। ओके ओके, इसके बाद कहाँ जाना है हमें? इसके ऊपर चढ़ गया मैं। ओके तो हमें कंटेनर के ऊपर जाना पड़ेगा। फटाफट फ्रैंकलिन चढ़ जाए इसके ऊपर, जल्दी चढ़ चढ़ चढ़। ओके तो अब इसके ऊपर एक और, एक और जंप, एक और जंप। भाई बच गया। अब कहाँ? ओके ओके जल्दी कर जल्दी कर भाई, भाई बच गया बच गया। ठीक है ठीक है ओके यार, तो मैं समझ गया इसने हमें क्यों दे रखा था ये। अब चलो एक एक करके और ऊपर चलते हैं। और ये डस्टबिन दे रखा है हमें, डस्टबिन के ऊपर एक एक करके चलेंगे। और एक और रैंप आ चुका है सामने हमारा, और शायद से हम काफ़ी पास में पहुंच चुके हैं। हमारे खाली ये ख़त्म होने वाला है। और मेरे पास दो लाइफ है, लगता है दोनों को दोनों लाइफ में घर पे लेके जाने वाला हूँ। लेकिन एक सेकेंड, ये डस्टबिन का चैलेंज आ चुका है जो कि सबसे हार्ड चैलेंज है मेरे लिए। होप करता हूँ कि यार ये कंप्लीट हो जाए मेरे से। और ओके यार, तो मुझे पहले ही फट रही है मेरी। चल चल जल्दी ऊपर चल, ऊपर चल फ्रैंकलिन। ओके तो धीरे धीरे जाना पड़ेगा क्योंकि ये मेरे से कंप्लीट नहीं होता है। हल्का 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 एक जंप पर इधर से। ओके बस लेफ्ट ले लेफ्ट, हल्का सा आगे बढ़। ओके यार आराम से तो हो रहा है, अगर आराम से करूँगा मैं तो हो जाएगा। चल चल हल्का सा राइट ले, राइट ले, राइट ले। ओके जंप कर, जंप जंप कर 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 कर। ओके कर एक जंप बस। अरे यार मैं जैसे ही जंप करने गया मैं गिर गया। ऑल राइट गाइस, तो फिलहाल मैं जैसे तैसे करके ये रैंप कंप्लीट कर दिया और मेरे पास सिर्फ एक लाइफ बची है। और मैं एक लाइफ को अब मैच नहीं करने वाला। अगर मैं इस बार गिरा तो भाई मैं गया, और शायद से अब मैं बच जाऊंगा यार, मेरे को गिरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सामने हमारा रैंप होता है कंप्लीट, हमारा फिजिकल वेरिफिकेशन होता है कंप्लीट, और अब हम बन चुके हैं पुलिस ऑफिसर।
ऑल राइट गाइस, तो फिलहाल मैंने उस पुलिस वाले का सूट निकाल के पहन लिया है। हल्की सी मुझे फिट आ रही है, लेकिन ठीक है यार, पुलिस वालों ने कहा था मुझे ज्वाइनिंग के समय कि अपने लिए एक अच्छा सूट सिलवा लेना, और जो मेरे पास पड़ा हुआ था बंदे का सूट, भाई वो मुझे फिट आ गया तो मैंने क्यों ना सिलवाया जाए, बेफालतू के पैसे खर्च किए जाए। और जब मेरे पुराने कपड़े थे मैंने उसको दे दिए पहनने के लिए। और फटाफट चलते हैं हम लोग पुलिस स्टेशन के अंदर और अपनी नई नई ज्वाइनिंग लेते हैं। जय हिंद सर। ऑल राइट गाइस, तो फिलहाल इन लोगों ने मुझे मेरा पहला काम दे दिया है। और पहला काम ये है कि जो हमें जो सामने आप देख सकते हो हमर कार, उस हमर कार को हमें कस्टमाइज़ करवाना है। और कस्टमाइज़ करवाना है हमें सीक्रेट सर्विस के लिए। सीक्रेट सर्विस में गाइस ये होने वाला है कि अगर हमें कहीं जाना है, किसी को पकड़ना है, तो अगर हमें पुलिस की गाड़ी लेके जाएंगे तो उनको शक हो जाएगा। तो हम इसको आज ऐसा बनाने वाले कि एक तरफ से ये पुलिस की गाड़ी होगी और एक तरफ से एक नॉर्मल गाड़ी होगी, जिससे किसी भी चोर को शक नहीं होने वाला। तो फटाफट चलते कस्टमाइज़ करवाने के लिए। और जो हमारा शोरूम है उसके पास ही एक कस्टमाइज़ करने के लिए ऑफिस भी है, तो फटाफट से उसके पास चलते हैं। और वो मेरा दोस्त भी है, तो भाई वो देखेगा कि मैं पुलिस वाला बन चुका तो वो तो भाई फ्री में करवा देगा मेरा काम। तो फटाफट चलते हैं उसके पास ही और इसको अच्छे से कस्टमाइज़ करवाते हैं। और कस्टमाइज़ में सोच रहा हूँ कि इसकी जो गाड़ी की जो व्हील्स है उसको मैं बुलेट प्रूफ करवा दूंगा, और शायद से अब मुझे इसको थोड़ा रिपेयर भी करवाना पड़ेगा। तो चलो यार कोई नहीं, रिपेयर भी करवा देंगे और इसके टायर को बुलेट प्रूफ करवा देंगे कि भाई अगर चोर इसे बुलेट मारे तो भी इससे कुछ ना हो, ये पंचर ना हो बीच रास्ते में। तो यार मैंने ये सब प्लान सोचा, मैं सारा अपने दोस्त को बताता हूँ और भाई वो मुझे ठीक करके देगा ये गाड़ी अच्छे से। तो यार ये है मेरे दोस्त का मॉडिफिकेशन गैराज, और मैंने उसको समझा दिया कैसे कैसे कस्टमाइज़ करना है इसको, और वो कह रहा है कि ये हो जाएगा पर थोड़ा टाइम लगेगा। तो यार चलता हूँ मैं, थोड़े दिन बाद आऊँगा इसको लेने के लिए। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, रेड कार में बंदा है और उसके पास सुपर कार है, जैसे तुम्हें मिलते हैं मैं उसको लेके आता हूँ पुलिस स्टेशन में। और शायद से मुझे मिल गया, जल्दी कॉल रखो। भाई साहब यही वो बंदा है जिसके पास भाई साहब पंद्रह करोड़ रुपए पड़े हुए इस गाड़ी के अंदर, बैंक से चुरा के भाग रही है। फटाफट से इसको पकड़ना पड़ेगा वरना ये सुपर कार से भाग जाएगा। हैंड्स अप कर ले वरना गोली चला दूंगा तेरे ऊपर मैं। Hands up. और गाइस मुझे लग रहा है इसकी जो बुलेट प्रूफ ग्लासेस है इसके पास, वो शिट मैन, इसको पकड़ना पड़ेगा पास में जाके वरना ये भाग जाएगा। इसको पता चल गया इसके पास बुलेट प्रूफ ग्लास है तो फटाफट चल चल। अबे फ्रैंकलिन कूदना है इसके ऊपर। फिलहाल यार जैसे मैं उस चोर को पुलिस स्टेशन के अंदर लेके आता हूँ, हमें पता चलता है कि जो हमारे शहर का सबसे बड़ा क्रिमिनल है वो हमें जीपीएस ट्रैक के अंदर फाउंड हो चुका है। अब मेरे पास एक ही ऑप्शन है इसको पकड़ने का, हमारे पास एक स्पेशल ड्रोन है, वो ड्रोन मैं भी आपको चल के दिखाता हूँ बाहर। और जो वो ड्रोन है उससे हम उसको पकड़ने वाले हैं और उसको लोकेट करने वाले हैं, और फिर हमें जाएंगे उसको एक पेन बना के पकड़ेंगे। और जो आप देख सकते हो सामने यही हमारा ड्रोन है, और ये काफ़ी खतरनाक ड्रोन है भाई। इसके पास मिसाइल तो नहीं, लेकिन ये बहुत फास्ट भागता है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर से क्या दिखता है। और जैसा कि आप देख सकते हो ये पूरा एकदम क्लियर एचडी में दिखाता है वन एटी पी पे। और बस हमें फाइंड करना है ये जीपीएस, मतलब ये ड्रोन अपने आप जाएगा जहाँ पे हमने जीपीएस ट्रैक किया है। और ये एक एक करके जा रहा है, खाली हमें देखना है कि हमें कहाँ जाना है।
और ये इधर तो नहीं है शायद से आगे आगे, और ये हर जगह फाइंड कर रहा है, बस इसे एक बार मिल जाए ना। और ये कह रहा है कि आस पास ही है, नीचे जाओ तुम्हें। ओके गाइस, तो फिलहाल हमें वो हमारा जो एनिमी वो मिल चुका है, अब चलना पड़ेगा फटाफट से उसको पकड़ने के लिए। ऑल राइट गाइस, तो मेरी टीम निकल चुकी है उस बंदे को पकड़ने के लिए, लेकिन मैं उसके साथ नहीं जाने वाला हूँ। मैं गाइस अपनी जो हमर कार है उसको लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि मुझे शक है शायद से उसने आते हुए ड्रोन को देख लिया है और वो भागने की फिराक में होगा। तो मैं उसके लिए भागने के लिए मैं खुद जाऊँगा, उसको भगाऊंगा, लेकिन उसको भगा के मैं ले जाऊँगा उसको पुलिस स्टेशन के अंदर। इसके लिए मुझे हमर कार चाहिए उसको गुमराह करने के लिए। तो फटाफट चलते हमर कार को लेने और फिर चलते उस चोर के पास। चेक करो गाइस, क्या ही सही तगड़ी मॉडिफिकेशन कर रखी है मेरे दोस्त ने। मैंने उसको जैसा किया था वैसे वैसे उसने मॉडिफाई कर दिया है। एक तरफ से पूरा पुलिस वाला गाड़ी लग रही है और एक तरफ से नॉर्मल गाड़ी, और इसके साथ साथ हमने इसके अंदर जीपीएस ट्रैकर भी लगा दिया और सारे इक्विपमेंट भी लगा दिए। तो यार फटाफट से इसको बाहर लेके चलते हैं और उस बंदे को पकड़ने चलते हैं, क्योंकि अगर हमने उस बंदे को पकड़ लिया तो वो हमारे शहर का सबसे बड़ा क्रिमिनल है। अगर वो पकड़ा गया तो गाइस हमारी आधी काम प्रॉब्लम तो इधर ही छूट हो जाएगी। बैठो बैठो भाई, फटाफट मेरी गाड़ी में बैठ जाओ। मुझे ये बताओ तुम्हारे पीछे ये पुलिस वाले क्यों पड़े हुए हैं, तुमने ऐसा क्या कर दिया? अच्छा अच्छा ओके ठीक है ठीक है, मैं तुम्हें सबसे सेफ जगह ले जाऊंगा जहाँ तुम्हें कोई भी नहीं पकड़ पाएगा, मेरा विश्वास रखो। ऐसी जगह ले जाऊंगा तुम कभी उसे भूलोगे नहीं, ना ही उसे भूलोगे ना ही मेरे चेहरे को भूलोगे। चलो तो मैं लेके चलता हूँ ऐसी जगह पे। मैंने कहा था ना तुम इस जगह कभी नहीं भूलोगे, अब आ चुके हो तुम सबसे सेफ जगह पे। मुझे उस चोर को पकड़ने के लिए एक स्पेशल इनाम मिला है। इनाम के तौर पे इन लोगों ने मेरा प्रमोशन कर दिया है और साथ में देखो ये लोग मेरी कितनी तारीफ कर रहे हैं। Thank you sir, thank you, जय हिंद। लेकिन ये तो असली पुलिस वाला भी नहीं है। कौन है बे? ओ रजत।